हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9th Maths 1 Algebra का Chapter 6, जिसका नाम है Financial Planning. Practice Set 6.1 का मैंने वन लेक्चर ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर आई के बाजू में प्लेलिस्ट का लिंक आएगा, क्लिक कीजिए, आपको वहाँ पे सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। Lecture 1 में मैंने आपको first question, third question and fifth question कराया था। ये तीनों सेम टाइप के क्वेश्चन थे। आज हम लोग question number 2 and question number 4 करेंगे। अब ये क्वेश्चन शुरू करने के पहले हम लोग देखेंगे कि अगर दो चीज़ों को कंपेयर करना है तो कैसे कंपेयर करते हैं। इसके लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। आपके स्कूल लाइफ में आपने शायद ये एग्जाम्पल देखा होगा। Let's say दो बच्चे थे, सोनू और मोनू। सोनू को मैथ्स में 21 आउट ऑफ 30 आए और मोनू को आए 28 मार्क्स, लेकिन उसका पेपर था कितने मार्क्स का? उसका पेपर था 50 मार्क्स का। अगर बचपन में आपको ये दोनों को कंपेयर करने बोलते कि अरे सोनू को ज्यादा मार्क्स आए कि मोनू को ज्यादा मार्क्स आए, तो आप ये 30 में से आया कि 50 में से आया देखते नहीं, बोलते अरे इसको 21 मार्क्स आया, इसको तो 28 मार्क्स आया, ये तो बहुत स्मार्ट है। लेकिन आप देखने जाएंगे तो 21 30 मार्क्स के पेपर में से आया और इसको 28 50 मार्क्स के पेपर में से आया। ठीक है, इसका कितना ज्यादा रॉन्ग है देखो। तो ये कंपेयर कैसे करेंगे? डायरेक्टली ऐसे तो कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि दोनों का पेपर अलग अलग मार्क्स का था। तो हम लोग परसेंटेज निकालेंगे। परसेंटेज कैसे निकालेंगे? परसेंटेज निकालेंगे इनको 100 से मल्टीप्लाई करके। ठीक है, 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको क्या मिलेगा देखो यहाँ पे, ये 0 के साथ 0 कट, 3 वन जार और ये हो जाएगा 3 सेवन जार, 7 इंटू 10 आ जाएगा 70%। और यहाँ पे कितना हो जाएगा देखो, ये 0 के साथ 0 कट, 5 वन जार और 5 टू जार, 28 टू जार आपको मिलेगा 56%। तो सोनू को भले मार्क्स 21 आए थे 30 में से, लेकिन उसके परसेंटेज कितने थे? 70% थे। मोनू को कितने थे? मोनू को 28 थे 50 में से, भले 28 ज्यादा थे लेकिन 50 भी तो ज्यादा है ना, तो उसको मिले सिर्फ 56%। तो ज्यादा मार्क्स किसको आए? ज्यादा मार्क्स सोनू को आए, लेकिन पहले तो 21 कम लग रहा था ना 28 को देख के। जैसे ही परसेंटेज में कैलकुलेट किया आप दोनों को कंपेयर कर सकते हो। ठीक है, नहीं तो आप कंपेयर नहीं कर सकते because इसका पेपर 30 मार्क्स का था, इसका पेपर 50 मार्क्स का था। तो जब भी दो चीजें कंपेयर करनी होती है ना तो परसेंटेज बहुत काम आता है। कब काम आता है? जब दोनों चीजें अलग-अलग चीजों में से निकाली होती है। जैसे एक का पेपर 30 मार्क्स का था, एक का पेपर 50 मार्क्स का था। दोनों का पेपर अगर 30 मार्क्स का होता तो टेंशन ही नहीं होता ना। Let's say अगर दोनों का पेपर 30 मार्क्स का है और सोनू को 21/30, ठीक है, 21 आए 30 में से और मोनू को आए 15 आउट ऑफ 30, तो आपको परसेंटेज निकालने की जरूरत ही नहीं है कंपेयर करने में। आप सीधा बोल सकते हो अरे इसको 21 आए, इसको 15 आए, दोनों 30 में से ना, तो दिख रहा है कि 21 ज्यादा है, मतलब सोनू को ज्यादा मार्क्स है। लेकिन जब पेपर अलग-अलग मार्क्स का हो जाता है तो मुश्किल होता है निकालना, इसीलिए परसेंटेज निकालते हैं। ओके, तो ये हो गया परसेंटेज, कैसे कंपेयर करते हैं। अभी ये यूज करके हम लोग आगे के प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। सेकेंड क्वेश्चन दिया है, Sumit borrowed a capital of rupees 50,000 to start his food products business. Sumit ने 50,000 रुपीज किसी से उधार लिए, बोरो किए, क्या करने के लिए? food products का एक बिजनेस स्टार्ट करने के लिए। अच्छा, ये सारे क्वेश्चंस लंबे लंबे होंगे ना, तो देख के डरना नहीं है, स्टोरी यही है, स्टोरी को समझना है और आंसर निकालना है। उसने बिजनेस चालू किया, in the first year he suffered a loss of 20%। अभी बिजनेस तो हो सकता है सक्सेसफुल हो, हो सकता है नहीं हो, है ना। तो उसने ट्राई किया बेचारे ने, लेकिन उसको लॉस हुआ 20% का। तो उसने क्या किया, उसने वो बिजनेस छोड़ के, ऐसा दिया नहीं है यहाँ पे लेकिन मैं स्टोरी बना रहा हूँ, he invested the remaining capital, मतलब जो भी लॉस हुआ वो पैसा तो गया, कुछ पैसा बचा था, कितना बचा हमको नहीं पता, वो बाद में निकालेंगे। उसने रिमेनिंग कैपिटल एक नए sweets business में लगाया, ठीक है, उसको लगा sweets business में ज्यादा पैसा हो सकता है, and made a profit of 5%। हम इंडिया में स्वीट्स तो बहुत खाते ही हैं, अच्छी स्वीट बनाई उसने और बेच के प्रॉफिट बनाया 5% का। How much was his profit और लॉस, ठीक है। अब पूरा, पूरे स्टोरी में मिला के उसको लास्ट में जो पैसे बचे उसमें उसको कितना प्रॉफिट या लॉस हुआ, computed on his original capital. Computed मतलब compared on his original capital, मतलब परसेंटेज निकालना है, ठीक है। तो स्टोरी देखते हैं क्या है। पहले उसके पास 50,000 रुपए उसने उधार लिए, ठीक है। फिर इसने क्या चालू किया, इसने चालू किया फूड का बिजनेस, लेकिन फूड के बिजनेस में उसको लॉस हुआ। कितने का लॉस हुआ? उसको लॉस हुआ 20% का। फिर उसने क्या किया, फिर उसने स्टार्ट किया स्वीट्स का बिजनेस। अब स्वीट्स के बिजनेस में कौन सा पैसा लगेगा, 50,000 में से ये लॉस माइनस होगा ना, ये पैसा तो गया उसका, डूब गया, तो 50,000 में से ये माइनस होगा और जो पैसा बचा उसने वो स्वीट्स के बिजनेस में लगाया, एंड स्वीट्स के बिजनेस में उसको 5% का प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो ये उसको यहाँ पे 5% का प्रॉफिट हुआ। और ये प्रॉफिट होने के बाद उसके पास कुछ नए पैसे आए, जो पैसे यहाँ पे थे इधर डाले थे, प्लस ये उसको और एक्स्ट्रा मिले, प्रॉफिट मतलब उसको पैसा कमाया ना उसने, वो उसको मिला और यहाँ पे कुछ पैसे आए। तो बोल रहा है कि इससे कंपेयर करो, ओरिजिनल कैपिटल जो था उससे कंपेयर करो कि यहाँ पे उसको जो मिला वो प्रॉफिट है कि लॉस है। ओके, तो पहले इसको मैं रफ में सॉल्व करूंगा, फिर आपको बताऊंगा इसको सॉल्व कैसे करते हैं। तो देखो, पहले 50,000 रुपए डाला और लॉस कितना हुआ 20% का, तो अपन लॉस कैलकुलेट कर लेते हैं। लॉस कितना है, लॉस है 20% ऑफ, ऑफ किस पे 20%, जो पैसा डाला था उसके ऊपर, 20% ऑफ 50,000। कैसे कैलकुलेट करेंगे, 20% मतलब 20 अपॉन 100 मल्टीप्लाइड बाय, ये ऑफ मतलब मल्टीप्लाइड ना, 50,000। कट करो इसको, देखो 0 के साथ 0 कट, ये 0 के साथ ये 0 कट, क्या आया 2 इंटू फाइव हो जाएगा 10 एंड 1 2 3, तीन जीरो आएंगे, मतलब उसको कितना लॉस हुआ? बीस परसेंट लॉस, मतलब उसको दस हजार रुपए का लॉस हुआ। दस हजार रुपए उसके डूब गए। उसने पचास हजार रुपए डाले थे बिजनेस में, लॉस किया बीस परसेंट का, बीस परसेंट मतलब दस हजार। तो अब उसके पास कितने पैसे बचे? फिफ्टी थाउजेंड थे और दस हजार चले गए, तो उसके पास नया पैसा कितना बचा? न्यू capital बोल देते हैं इसको, स्टार्ट वाले को capital बोला है, देखो उसने capital, ठीक है। तो फिफ्टी थाउजेंड माइनस टेन थाउजेंड, ये टेन थाउजेंड गए तो उसके पास बचे फोर्टी थाउजेंड रुपीज। अब क्या किया उसने? उसने बोला मैं हार तो नहीं मानूंगा, ये फोर्टी थाउजेंड जो बचे वो उसने sweets business में लगा दिए, ठीक है। तो यहां से जो पैसे बचे, कितने बचे थे? फोर्टी थाउजेंड रुपीज, वो उसने लगाए sweets business में, और स्वीट्स के बिजनेस में उसको फाइव परसेंट का प्रॉफिट हुआ। अब ये फाइव परसेंट किस पे? जो पैसा स्वीट्स के बिजनेस में डाला उसके ऊपर ही ना, तो स्वीट्स का प्रॉफिट क्या आएगा? फाइव परसेंट ऑफ फोर्टी थाउजेंड। ये मेन बहुत इंपॉर्टेंट बात है ना समझना। फाइव परसेंट ऑफ फिफ्टी थाउजेंड नहीं आएगा। उसने स्वीट्स के बिजनेस में पचास हजार रुपए नहीं लगाए थे, उसने स्वीट्स के बिजनेस में कितने लगाए थे? फोर्टी थाउजेंड रुपीज, क्योंकि उसके पास उतने ही पैसे बचे थे। तो फाइव परसेंट ऑफ फोर्टी थाउजेंड निकालो, कैसे आएगा? तो प्रॉफिट आएगा फाइव परसेंट ऑफ फोर्टी थाउजेंड। फाइव परसेंट मतलब फाइव अपॉन हंड्रेड, ऑफ मतलब मल्टीप्लाई, और ये आ जाएगा फोर्टी थाउजेंड। कट करो, जीरो के साथ जीरो कट, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, फाइव फोर जार हो जाएगा ट्वेंटी, और ये दो जीरो आ जाएंगे। तो उसने स्वीट्स के बिजनेस में कितना प्रॉफिट कमाया? दो हजार रुपए का प्रॉफिट बनाया। तो पहले तो उसके पैसे कम हो गए थे ना, पचास हजार से कम होके चालीस हजार हो गए थे, because उसने लॉस बनाया था। अब चालीस हजार में उसने प्रॉफिट कमाया, कितना प्रॉफिट कमाया? दो हजार रुपए का। देखो यहाँ पे दो हजार रुपए का प्रॉफिट बनाया। तो उसके पास चालीस हजार थे और ये बिजनेस में दो हजार और मिले उसको, तो उसके पास कितने पैसे हो गए? उसके पास टोटल आ गए पैसे forty two thousand rupees, forty thousand plus two thousand, है ना। तो वो बोला था, देखो हमने सब कैलकुलेट कर लिया, उसने बोला how much was his profit और लॉस computed on his original capital. यार उसके पास स्टार्ट में पचास हजार थे, अब देखो उसके पास कितने हुए, फोर्टी टू थाउजेंड। अब ये सबको देखो मत, ठीक है। अब देखो कि पहले पचास थे, अब उसके पास फोर्टी टू बचे। बताओ कम हुए कि ज्यादा हुए? नंबर्स तो आते हैं ना, कम हुए ना, उसको लॉस हुआ है। देखो टोटल कंपेयर करेंगे तो फूड स्वीट सब भूल जाओ, तो पचास हजार और फोर्टी टू थाउजेंड कितना लॉस हुआ? आठ हजार का लॉस हुआ ना। Fifty two, fifty thousand minus forty two thousand will give you eight thousand. तो उसको टोटल आठ हजार का लॉस हुआ। आठ हजार का लॉस किसके ऊपर हुआ? जो स्टार्ट में पैसे थे उसके ऊपर हुआ, ठीक है, पचास हजार के ऊपर हुआ। तो उसको टोटल लॉस या उसके पास capital कितना बचा?
पहले उसके पास पचास हजार थे और लास्ट में उसके पास फोर्टी टू थाउजेंड बचे। Fifty minus forty two will give you eight thousand. अब ये निकाल लिया, उसने बोला how much was his profit और loss computed on his original capital. तो ओरिजिनल capital पे मतलब उसने ऊपर कैलकुलेट करने बोला है, तो उसको टोटल लॉस से मतलब नहीं है, उसको मतलब है परसेंटेज लॉस से। तो परसेंटेज लॉस कैसे निकालोगे? परसेंटेज लॉस निकालोगे, ये जो लॉस हुआ है एट थाउजेंड अपॉन किस पे लॉस हुआ, मैंने बोला ना ये सब भूल जाओ अभी, ये और ये फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर उसको लॉस हुआ था ना स्टार्ट में, उसके पास पचास हजार थे, तो हमने अपॉन पचास हजार इंटू हंड्रेड कट करो, जीरो के साथ जीरो कट, जीरो के साथ जीरो कट, जीरो के साथ ये जीरो कट और ये जीरो के साथ ये जीरो कट, क्या बचा? फाइव वन ज़ार, फाइव टू ज़ार, एट टू ज़ार कितना होता है? सिक्सटीन, तो आया सिक्सटीन परसेंट। परसेंट कैलकुलेट कर रहे थे ना, मतलब उसने टोटल ये सब जो किया उसमें उसने सिक्सटीन परसेंट का लॉस किया। ओके, समझ में आया? ये स्टोरी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले उसने पचास हजार रुपये बोरो किए, फिर फूड का बिजनेस चालू किया, उसमें उसको बीस परसेंट का लॉस हुआ। वो लॉस हमने कैलकुलेट किया है यहाँ पे, दस हजार रुपया होता है बीस परसेंट पचास हजार का, तो दस हजार गए उसके, तो पचास में से दस गए तो बचा चालीस हजार। वो चालीस हजार उसने स्वीट के बिजनेस में लगाया और स्वीट के बिजनेस में उसको पाँच परसेंट का प्रॉफिट हुआ, तो हमने पाँच परसेंट कैलकुलेट किया। किसका? पचास हजार का मत करना, पाँच परसेंट फोर्टी थाउजेंड का करना है, because उसने स्वीट के बिजनेस में तो फोर्टी थाउजेंड ही लगाए थे। तो five percent of forty thousand calculate किया तो दो हजार रुपये मिले उसको। उसके पास चालीस हजार थे और उसको दो हजार रुपये और मिले, तो उसके पास टोटल कितने हो गए? Forty plus two, forty two thousand. ठीक है, तो स्टार्ट में उसके पास पचास थे, अब उसके पास फोर्टी टू है, कम हुए पैसे, मतलब लॉस हुआ है ना उसको अभी तक। तो आगे की स्टोरी नहीं पता, हो सकता है आगे जाके धीरूभाई अंबानी बन गया हो यार, बहुत पैसे बनाए हो, लेकिन अभी तो इसने लॉस किया है ना। तो फिफ्टी में से फोर्टी टू माइनस करो तो आपको टोटल लॉस मिलेगा आठ हजार रुपये। अब यहाँ पे रुक नहीं जाना, ये क्वेश्चन समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। How much was his profit और loss computed on his original capital. Computed मतलब when you compare it to the original capital, calculated on the original capital. तो कैसे कैलकुलेट करोगे? परसेंटेज से। तो आठ हजार थे, ओरिजिनल capital क्या था? पचास हजार रुपए, तो आठ हजार अपॉन पचास हजार इंटू हंड्रेड परसेंटेज कैलकुलेट किया, कट किया, पता चला सिक्सटीन परसेंट का उसको टोटल लॉस हुआ है। ऐसे लिखना नहीं है एग्जाम में, एग्जाम में कैसे लिखना है मैं बताऊंगा अभी। समझ में आया स्टोरी? अच्छा स्टोरी था ना। चलो अब देखते हैं इसको लिखेंगे कैसे। तो सुमित ने ओरिजिनल capital बोरो किया पचास हजार रुपए, उसने लॉस सफर किया फर्स्ट ईयर में। देखो first year he suffered a loss of twenty percent, but twenty percent off क्या, उसने पचास लिए थे ना, twenty percent off fifty thousand. यहाँ पे कट करके कैलकुलेट करके बता रहा हूँ फिर से, देखो ये जीरो के साथ जीरो कट, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू इंटू फाइव मिलेगा टेन, और बाकी के तीन जीरो आएंगे ना ये वाले, तो टेन थाउजेंड रुपीज का उसको लॉस हुआ है। उसके पास पचास थे और दस हजार गए, तो रिमेनिंग capital कितना हुआ, फिफ्टी थाउजेंड में से दस गए तो बचा फोर्टी थाउजेंड। ये फोर्टी थाउजेंड उसने क्या किया, नए स्वीट बिजनेस में डाले और उसमें उसने पाँच परसेंट का प्रॉफिट कमाया। ठीक है, तो पाँच परसेंट का प्रॉफिट फोर्टी थाउजेंड पे निकालेंगे, because forty thousand sweets में डाला था, फाइव परसेंट मतलब five upon hundred into forty thousand, cut करके फिर से सॉल्व करके बता रहा हूँ, जीरो के साथ जीरो कट, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी, और ये दो जीरो थे वो भी आएंगे। तो हमको पता चला कि भाई ने स्वीट बिजनेस में दो हज़ार रुपये कमाए। तो उसके पास अब कितने पैसे बचे, उसके पास चालीस थे और उसने दो और कमाए, तो उसके पास नया capital क्या बचा, नया forty thousand plus two thousand which is forty two thousand. ठीक है, अब कहानी खत्म। उसने बोला भाई ये सब हो गया है। उसके पापा बोले अब लॉस कैलकुलेट करो। तो स्टार्ट में उसके पास थे पचास हजार रुपये, अब उसके पास क्या है, अब उसके पास है फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज। तो उसके पास लॉस कितना हुआ, fifty thousand minus forty two thousand. ठीक है, तो बचा आठ हजार रुपया। अभी आठ हजार रुपया आपको कंप्यूट करना है original capital पे, तो परसेंटेज लॉस निकालेंगे, कितना है टोटल लॉस, आठ हजार रुपया। original capital क्या है, पचास हजार रुपया, इंटू हंड्रेड करेंगे तो परसेंटेज लॉस मिल जाएगा। इसको कट करके सॉल्व करो, देखो यहाँ पे जीरो के साथ जीरो कट, जीरो के साथ जीरो कट, जीरो के साथ जीरो कट, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, फाइव वन जार फाइव टू जार, क्या मिल गया, एट टू जार सिक्सटीन। तो यहाँ पे आ गया सिक्सटीन परसेंट। तो हम फाइनल आंसर क्या लिखेंगे, Sumit suffered a loss of sixteen percent on original capital. रट्टा मत मारो, मैंने जिस तरह स्टोरी समझाया ना वैसे समझो, ठीक है। तो ये है इसका पूरा सोल्यूशन, एग्जाम में आपको ऐसा लिखना है। ओके, यहाँ पे देयरफॉर डाल दो, ठीक है, कॉपी कर लो फटाफट से नोटबुक में। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बस स्टोरी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा स्टोरी लिख लिया है नोटबुक में, एक बार फिर से देख लेते हैं स्टोरी। ये जो मैंने यहाँ पे बनाया ना, ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार ये समझ गया तो ये तो सिर्फ कैलकुलेशन है जो बहुत सिंपल है। डन। चाहिए तो ये स्टोरी भी कहीं पे लिख लो। नेक्स्ट करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में दिया है, दो दोस्त हैं, मिस्टर सैयद और मिस्टर फर्नांडिस। ठीक है, सैयद और फर्नांडिस एक दूसरे से हर चीज में कंपटीशन करते हैं। तो सैयद ने क्या किया, सैयद ने फोर्टी थाउजेंड रुपीज बैंक में रखे At 8% compound interest for 2 years. 2 साल के लिए उसने बैंक में पैसे डाल दिए। बैंक वाले ने बोला हम तुमको 8% कंपाउंड इंटरेस्ट देंगे। इस स्टैंडर्ड में कैलकुलेट किया था ना कंपाउंड इंटरेस्ट, फॉर्मूला याद है ना? नहीं याद है तो टेंशन मत लो, मैं लिख के दूंगा अभी। तो सैयद ने ऐसे किया। और फर्नांडिस ने क्या किया, फर्नांडिस ने बोला मैं तो अपने 1,20,000 रुपए म्यूचुअल फंड में डालूंगा। म्यूचुअल फंड की बहुत ऐड आती है ना आजकल, आपको अभी समझने की जरूरत नहीं है कि म्यूचुअल फंड क्या है, लेकिन फर्नांडिस ने 1,20,000 म्यूचुअल फंड में डाले। देखो उसने पैसे ज्यादा है उसके पास, सैयद के पास 40,000 थे, फर्नांडिस ने 1,20,000 डाले म्यूचुअल फंड में 2 साल में, ठीक है, 2 साल के लिए डाल दिए। तो आफ्टर 2 इयर्स फर्नांडिस को कितना मिला, फर्नांडिस को 1,92,000 वापस मिला। अच्छा खासा पैसा कमाया ना उसने, 1,20,000 डाला था, उसको 1,92,000 मिला। अब दोनों झगड़ रहे हैं कि भाई ज्यादा पैसा किसने कमाया। सैयद बोलता है अरे मैंने तो 40,000 रुपए डाले थे, कम पैसे डाले थे, तो मुझे तेरे जितना तो मिलेगा नहीं। फर्नांडिस बोलता है लेकिन मुझे 120 का 192 मिला है। ये जो मार्क्स वाली स्टोरी थी ना सोनू मोनू वाली, कि सोनू को 21 मिला था 30 में से और मोनू को मिला था 28, लेकिन 50 में से ज्यादा मार्क्स थे, लेकिन टोटल मार्क्स भी ज्यादा थे, तो यहाँ पे भी वो पॉसिबल है। तो आप लोग क्या कैलकुलेट करोगे, आप लोग दोनों का परसेंटेज कैलकुलेट करोगे, ठीक है, परसेंटेज कैलकुलेट करके दोनों को कंपेयर करोगे कि भाई किसने ज्यादा पैसा कमाया। अब फर्नांडिस का तो बहुत ही सिंपल कैलकुलेशन, तो पहले अपन फर्नांडिस का कर लेते हैं, ठीक है। तो फर्नांडिस का कैलकुलेशन कैसे आएगा, फर्नांडिस ने पैसे कितने डाले थे, 1,20,000, उसको मिले कितने, 1,92,000, तो उसने प्रॉफिट कितना कमाया, उसका प्रॉफिट है 1,92,000 माइनस 1,20,000, यही होगा ना उसका प्रॉफिट। कितना आता है, 72,000 रुपीज। अभी सीधा हीरो बन के बोलना मत, अरे इसने तो 72 कमाया है, सैयद ने तो सिर्फ 40 ही डाला था, उससे ज्यादा तो नहीं कमा सकता। ऐसे कंपेयर नहीं कर सकते, आपको परसेंटेज निकालना है। तो परसेंट प्रॉफिट कितना हुआ सैयद का, आप सैयद का परसेंट प्रॉफिट निकालोगे तो उसका प्रॉफिट अपॉन उसने कितना पैसा डाला था स्टार्ट में, उसने पैसा डाला था 1,20,000 ना, ओरिजिनल पे निकालते हैं ना हम लोग हमेशा, तो उसने 1,20,000 डाला था इंटू 100, प्रॉफिट कितना है, प्रॉफिट है 72,000। कट करो यहाँ पे भाई, 0 के साथ 0, 0 के साथ 0, 0 के साथ 0, ये 0 के साथ ये 0, 12 वन जार, 12 सिक्स जार, कितना आया, 6 टेन जार, 60%। भाई ने सॉलिड प्रॉफिट बनाया फर्नांडिस ने, ठीक है, इसने म्यूचुअल फंड में डाल के 60% बनाया। सीधा ऐसे मत सोचना अरे म्यूचुअल फंड में ज्यादा पैसा मिलता है, वो डिपेंड करता है, फर्नांडिस को अच्छा पैसा मिला है, ठीक है, सब कुछ चेक करके इन्वेस्ट करना होता है। सैयद बोला मैं तो सेफ खेलूंगा भाई, मुझे म्यूचुअल फंड पे भरोसा नहीं, मैं बैंक में डालूंगा। तो सैयद ने 40,000 डाले बैंक में 8% कंपाउंड इंटरेस्ट पे 2 इयर्स के लिए। अभी सैयद का कैलकुलेशन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होगा because compound interest का फॉर्मूला है ना, कितना पैसा डाला, प्रिंसिपल ना, पी मतलब पैसा नहीं, प्रिंसिपल 40,000 रुपया डाला था। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, 8%, और कितने टाइम के लिए डाला उसने, 2 साल के लिए।
यही है ना, देखो फोर्टी थाउजेंड डाला एट परसेंट पे और दो साल के लिए, तो आपको कैलकुलेट करना है कि इसको कितना पैसा मिला एंड में। मतलब क्या कैलकुलेट करना है बताओ जल्दी, इंटरेस्ट निकालेंगे ना हम लोग कि उसको कितना इंटरेस्ट मिला है, ठीक है। फिर जो भी इंटरेस्ट मिला वो कितने पे मिला, चालीस हजार पे मिला, तो हम लोग परसेंटेज प्रॉफिट कैलकुलेट करेंगे वैसे, ठीक है। इंटरेस्ट उसका प्रॉफिट है ना यार, जो उसको एक्स्ट्रा पैसा मिला वो प्रॉफिट ही होता है। और कंपाउंड इंटरेस्ट में एक्स्ट्रा पैसा कौन सा होता है, इंटरेस्ट, ब्याज, ब्याज जो भी बोलते हैं आप उसको, वही मिलता है ना। तो अभी यहाँ पे कैसे कैलकुलेट करेंगे, कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला एक बार याद कर लो। Amount equal to principal into one plus R upon hundred the whole raise to N था। और आप इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट करते थे, इंटरेस्ट होता था अमाउंट में से प्रिंसिपल माइनस कर देते थे, है ना। अमाउंट मतलब आपको टोटल पैसा कितना मिला एंड में, और उसमें से प्रिंसिपल माइनस कर देंगे तो आपको पता चलेगा इंटरेस्ट कितना मिला। अभी यहीं पे, यहीं पे अगर आप ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो तो आपका फॉर्मूला बहुत ईजी बन जाएगा। ये अलग से कैलकुलेट करो, फिर ये अलग से कैलकुलेट करो, ये सब नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ही हम लोग ये कैलकुलेट कर लेते हैं, देखो कैसे आएगा। ये जो प्रिंसिपल है ये तो ऐसे ही रहेगा, लेकिन ये अमाउंट के जगह पे ये वाला फॉर्मूला डाल दो तो क्या मिलेगा मुझे, P into one plus R upon hundred the whole raise to N minus P ऐसे का ऐसा, इसके जगह पे ये डाल दिया एंड ये माइनस पी ऐसे ही ऐसा है, ठीक है। अब देखो दोनों में आगे पी है, पी को कॉमन ले लेने का, अंदर क्या बचेगा, यहाँ से जब पी निकाला तो अंदर ये बचेगा ना, तो आपको अंदर मिला one plus R upon hundred the whole raise to N. यहाँ से पी को आपने लिखा पी इंटू वन और उसमें से पी कॉमन ले लिया यहाँ पे बाहर, तो बचा क्या खाली वन। तो ये फॉर्मूला है इंटरेस्ट का। ये फॉर्मूला यूज करके सीधा हम इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे कि उसको कितना पैसा मिलने वाला है। समझ में आया फॉर्मूला? ये कॉपी कर लो कहीं पे, सब लोग ये डायरेक्टली आपको बताएंगे फॉर्मूला है। ये आया कैसे, देखो अमाउंट यूज किया, अमाउंट का वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया, दोनों में से प्रिंसिपल कॉमन निकाला तो ये फॉर्मूला मिल गया। इसका मतलब ये नहीं कि आप ये नहीं कर सकते, ऐसे अलग अलग कैलकुलेट करना है करो ना, टाइम है आपके पास लाइफ में तो कर सकते हो। तो मैं ये इरेज कर रहा हूँ ये वाला पार्ट, सिर्फ ये फॉर्मूला दिखा रहा हूँ इंटरेस्ट का अभी, ठीक है। इसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके हम लोग इंटरेस्ट निकाल लेंगे। इरेज कर रहा हूँ, तो ये है अपना फॉर्मूला। पी के जगह पे हम लोग सब्स्टिट्यूट करेंगे कितना, फोर्टी थाउजेंड, ब्रैकेट में आएगा वन प्लस आर कितना है एट अपॉन हंड्रेड, एन कितना है, मैंने छोटा एन लिखा है because generally compound interest में छोटा एन लिखते हैं, एन है टू ईयर्स तो इधर आ जाएगा टू, फिर माइनस वन ऐसे का ऐसा और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। ओके, ये एट अपॉन हंड्रेड कैसे लिख सकते हो, दो जीरो है देखो वन के बाद, तो उसको आप लिख सकते हो जीरो पॉइंट जीरो एट लिख सकते हो ना। तो ये एट अपॉन हंड्रेड के जगह पे हम लोग लिख देंगे जीरो पॉइंट जीरो एट, बाकी सब ऐसे ही रहने दो, ठीक है। फिर हम लोग क्या करेंगे, ये फोर्टी थाउजेंड ऐसे ही रहेगा, एक्चुअल में पूरा कैलकुलेशन करके बताऊंगा, ये तो रफ है ना। यहाँ पे क्या मिलेगा, वन प्लस इसके जगह पे आ गया zero point zero eight. One plus zero point zero eight कितना होता है, one plus zero point zero eight होता है वन पॉइंट जीरो एट। देख लो यहाँ पे one plus zero point zero eight add कर लो, क्या मिलेगा एट जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे ये मिल गया, इसका स्क्वायर है, देखो ये पूरे ब्रैकेट का स्क्वायर है, माइनस वन, ठीक है। ये वन पॉइंट जीरो एट का स्क्वायर कैलकुलेट कर लो। यहाँ देख लो मैंने वन पॉइंट जीरो एट को वन पॉइंट जीरो एट से मल्टीप्लाई किया तो मुझे ये मिला। अब देखो डेसिमल के बाद यहाँ पे दो और यहाँ पे दो, टोटल चार है ना, तो यहाँ पे डेसिमल के बाद चार डिजिट होना चाहिए, तो डेसिमल इधर आ जाएगा। तो आपको मिला one point one six six four. तो क्या आ जाएगा यहाँ पे forty thousand one point one six six four minus one. ये बहुत ही इजी कैलकुलेशन है। One point six six four, one point one six six four में से वन निकालोगे तो ये क्या, तो क्या बचा zero point one six six four. ये रफ में करके देख लो अगर आपको चेक करना है तो। दिख रहा है इसमें वन पॉइंट है ना, ये वन निकाल दिया, वन माइनस किया तो सिर्फ पॉइंट के बाद वाला पार्ट बचेगा। ये दोनों को मल्टीप्लाई कर लो। देखो यहाँ पे फोर के बाद चार जीरो है, यहाँ पे डेसिमल के बाद चार डिजिट है, मतलब आपको one six six four into four मिलने वाला है। समझा ना, ये ऐसा हो जाएगा ना four into one six six four, क्योंकि ये चार जीरो इसको दे दिया तो डेसिमल आगे बढ़ जाएगा। One six six four into four कितना होता है चेक कर लो रफ वर्क में। तो यहाँ पे मैंने वो भी कैलकुलेट करके दिया है, आ रहा है आपको सिक्स सिक्स फाइव सिक्स रुपीज। ये मिला उसको interest six six five six rupees. अभी डायरेक्टली कंपेयर करके मत बोलना भाई इसको तो वन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड मिला था और सैयद को सिर्फ मिला है सिक्स थाउजेंड रुपीज, मतलब सैयद तो पक्का हार गया। नहीं, ऐसे नहीं होता, आप डायरेक्टली कंपेयर नहीं कर सकते। सैयद ने फोर्टी थाउजेंड ही डाला था, उसके ऊपर उसको six thousand six hundred and fifty six मिला। मार्क्स वाला याद कर लो, सोनू को ट्वेंटी वन मिला था लेकिन सोनू को थर्टी में से मिला था, मोनू को ट्वेंटी एट मिला था लेकिन मोनू को फिफ्टी में से ट्वेंटी एट मिला था। तो आप ट्वेंटी वन और ट्वेंटी एट कंपेयर करोगे तो आपको लगेगा अरे मोनू को ही ज्यादा मिला। यहाँ पे चेक करना पड़ेगा। इसका हमने परसेंटेज निकाला, देखो सिक्सटी परसेंट है। अभी सैयद का परसेंटेज निकालो, कैसे निकालोगे? सैयद ने स्टार्ट में पैसे कितने डाले थे, चालीस हजार, उसको मिले सिक्स सिक्स फाइव सिक्स। तो सैयद का परसेंट प्रॉफिट कितना हुआ या परसेंट रिटर्न, six six five six upon कितने पैसे डाले थे, चालीस हजार इंटू हंड्रेड। सैयद को इतने मार्क्स मिले, six six five six marks मिले, कितने में से, फोर्टी थाउजेंड में से। और इसको फर्नांडिस को कितने मार्क्स मिले थे, सेवेंटी टू थाउजेंड, लेकिन वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड में से मिले थे, इसलिए परसेंटेज निकाला था, ठीक है। तो यहाँ पे मार्क्स का सोचोगे तो आपको थोड़ा ईजी लगेगा। देखो यहाँ पे जीरो के साथ जीरो कट, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, ओके।
अब कैलकुलेट करो कितना आएगा, ये 4 के टेबल में जाएगा ना, यहाँ हमने किया था यार, ये बहुत ही टाइम पास है। 4 को 1664 से मल्टीप्लाई करेंगे तभी 6656 आया था। तो अगर आप 4 के टेबल में कट करोगे तो देखो ना क्या होगा, ये 4 हो जाएगा, 4 वन ज़ार जीरो ज़ार जीरो ज़ार, यहाँ पे आ जाएगा 4 वन ज़ार 4, 2 बचेगा 26, 4 6 ज़ार 24, 2 बचेगा, 4 6 ज़ार 24, 1 बचेगा, 4 4 ज़ार 16। तो आया 1664 अपॉन 100। 1 के बाद 2 जीरो है, अगर ये हटाना है तो डेसिमल पॉइंट डालना पड़ेगा, डेसिमल पॉइंट के बाद 2 जीरो है तो 2 डिजिट आएगा, तो आपको मिलेगा 16.64%। मतलब सैयद ने 16.64% कमाया और फर्नांडिस ने 60% कमाया, मतलब फर्नांडिस ने बहुत ज्यादा पैसा कमाया है सैयद से। तो कौन जीता, किसका investment turned out to be more profitable? Fernandes का इन्वेस्टमेंट इज मोर प्रॉफिटेबल। तो ये जो पूरा क्वेश्चन है ना, ये पूरा कैलकुलेशन का क्वेश्चन है। बाकी स्टोरी तो बहुत सिंपल है, इसमें दोनों ने अलग-अलग तरीके से पैसे कमाए और आपको कंपेयर करना है कि किसने ज्यादा पैसे बनाए। ओके, तो इसको लिखेंगे कैसे, ये तो रफ में मैंने आपको सिर्फ सॉल्व करके बताया, हर एक कैलकुलेशन बताया मैंने आपको। तो कैलकुलेशन अगर आपको नहीं समझ आता तो ये वाले स्क्रीन में से स्क्रीनशॉट लेके आप चेक कर सकते हो। अब इसको लिखेंगे कैसे, देखो एक पेज पे फिट करना है तो ऐसे ही करना पड़ेगा। मैंने बीच में एक लाइन डाल के इस तरफ सैयद का कैलकुलेशन किया, इस तरफ फर्नांडिस का। ठीक है, तो कैसे किया है देखो, सैयद ने प्रिंसिपल डाला 40,000, रेट था 8%, टाइम था एन टू ईयर्स। कैसे इन्वेस्ट किया था, कंपाउंड इंटरेस्ट, इसलिए ये वाला फॉर्मूला यूज किया है। ठीक है, तो कंपाउंड इंटरेस्ट I का फॉर्मूला होता है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। यहाँ पे देखो मैंने वो भी एक्सप्लेन कर दिया, पी कॉमन ले लिया तो आपको अंदर ये फॉर्मूला मिला। तो इसमें मैंने सब वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया, ये कैलकुलेशन मैंने ऑलरेडी आपको रफ में एक्सप्लेन किया है, यहाँ पे मैंने और डिटेल में सॉल्व किया है, सब कुछ कैलकुलेट करके आया 6656। प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करोगे, जो उसको इंटरेस्ट मिला अपॉन उसने जो पैसा डाला। इंटरेस्ट कितना मिला 6656, पैसा स्टार्ट में उसने कितना डाला था 40,000, कैलकुलेट किया तो आपको मिला 16.64%। इंटू 100 करेंगे तो परसेंटेज मिलता है ना, तो हमने परसेंटेज कैलकुलेट कर लिया। ओके, अब यहाँ पे इसका देखो, फर्नांडिस ने 1,20,000 डाला था, उसको मिला 1,92,000। प्रॉफिट कितना हुआ 1,92,000 माइनस 1,20,000, 72,000। इसमें जो टाइम दिया है ना फर्नांडिस ने, देखो फर्नांडिस ने बोला है Fernandes invested 1,20,000 in mutual fund for 2 years. ये वाले क्वेश्चन में टाइम का फर्नांडिस के लिए कोई यूज नहीं है, because दोनों में 2 इयर्स 2 इयर्स है। ठीक है, आपके लेवल पे ये लोग टाइम ज्यादा चेंज नहीं कर रहे हैं, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम होता टाइम से। ठीक है, तो यहाँ पे फर्नांडिस में तो टाइम यूज ही नहीं किया, प्रॉफिट पता चल गया 72,000। कितना पैसा डाला था 1,20,000, तो परसेंटेज कैसे निकालेंगे, profit upon investment into 100, 72,000 upon 1,20,000 into 100, calculate करके आता है 60%। तो सीधा समझ में आ गया कि भाई सैयद को मिले थे 16.64 और फर्नांडिस को मिले 60। अभी नंबर्स तो आपको पता है ना, 60% ज्यादा होता है। तो investment by mister Fernandes turned out to be more profitable. उसने पैसे तो ज्यादा डाले ही थे, लेकिन उसने परसेंटेज भी ज्यादा कमाया है।
ठीक है, तो ये हो गया अपना सोल्यूशन। आप एग्जाम में ऐसा लिख सकते हैं, अगर आपको ऐसे नहीं लिखना है तो पहले सैयद का सॉल्व करो, फिर फर्नांडिस का अलग से सॉल्व करो और लास्ट में फाइनल आंसर लिखो। दो पेज में जाएगा ये, कोई इशू नहीं, दो पेज में भी कर सकते हो। आ गया समझ में? तो रफ में मैंने आपको बताया स्टोरी और कैसे कैलकुलेट किया, यहाँ पे देखो लिखना कैसा है एग्जाम में। कॉपी कर लो फटाफट से नोटबुक में वीडियो पॉज करके। थोड़े डिफिकल्ट लगेंगे क्वेश्चंस, बट देखने जाएंगे ना तो ये सारा कुछ आपने एट्थ स्टैंडर्ड में ऑलरेडी किया हुआ है। सिक्स सेवन स्टैंडर्ड में प्रॉफिट लॉस परसेंटेज कैलकुलेट करने सीखा था, एट्थ स्टैंडर्ड में आपने कंपाउंड इंटरेस्ट कैलकुलेट करना सीखा था। अभी आप क्या सीख रहे हो? अभी आप सिर्फ कंपेयर कर रहे हो, फाइनेंशियल प्लानिंग कर रहे हो, सिर्फ देख रहे हो कि भाई प्रॉफिट किसमें ज्यादा बन रहा है। तो जो कुछ आपने सिक्स सेवन एट में सीखा था अब आप अप्लाई कर रहे हो। ठीक है, आप सोचते थे ना इसका मतलब क्या है, ये सब क्यों पढ़ रहे हैं हम, कोई फायदा थोड़ी ना है, काम थोड़ी ना आने वाला है। सब कुछ काम आता है। आप आगे जाके लाइफ में आपके पैसे इन्वेस्ट करोगे तो आपको सोचना पड़ेगा ना, अरे मुझे सैयद जैसे करना चाहिए कि मुझे फर्नांडिस जैसा करना चाहिए कि मुझे कुछ और किसी और ने किया है वो करना चाहिए। तो कैसे कंपेयर करोगे? बेस्ट डिसीजन लेने के लिए आप सब कैलकुलेट करोगे, कंपेयर करोगे और देखोगे अरे अच्छा पैसा कहाँ बन रहा है, ज़्यादा पैसा इधर बन रहा है तो मैं इधर डालूंगा, यहाँ पे म्यूचुअल फंड में बन रहा है, ज़रूरी नहीं है हमेशा म्यूचुअल फंड में बने, वो आगे जाके आप सीखेंगे। ठीक है, कर लिया कॉपी नोटबुक में, आ गया समझ में? तो आज हम लोग ने Question 2 किया Lecture 2 में एंड क्वेश्चन 4 किया, एंड इसी के साथ हमारा Practice Set 6.1 हो गया खत्म। ठीक है, तो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी Financial Planning अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने हमारे चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू फॉर सब्सक्राइबिंग, नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो, कर लो सब्सक्राइब। इतने डिटेल में आपको कहीं पे कोई नहीं सिखाने वाला, सब लोग सिर्फ आंसर देके खत्म कर देंगे। ठीक है, सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको आगे के वीडियोस भी मिलते रहें। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही 6.2 का वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन आए और आपको नोटिफिकेशन पे क्लिक करके नया वीडियो तुरंत देख सकें। कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.